हेलो फ्रेंट्स मैं मन्जू श्री वास्ता अपने चैनल में आपका हार्डिक सौबत करते हूं फ्रेंट्स आप यह जो देख रहे हैं समान इसको देखके आपको कुछ तो अनुदाजा होए गया होगा यह हम एक्चुली आज हैंगिंग बास्केट बनाने वाले दो इसकी पत्तियां बहुत बारिक बारिक होती है यह लाई थी में नस्ती से काफी पहले बहुत सुंदर है बारिक बारिक और इसको लाई थी मैं तो शायद इसको मैंने 1.500 रुपे का देके लिए था और यह तो फॉर्ण जो यह जो है सिंगो निया मेरी फ्रेंड्स से में सब जिनकी बनाते हैं तो फ्रेंड्स हैंगिंग बास्केट तो मैंने यह ली है जो पहले लेकर आई हूं मैंने आप से शेयर की थी यह मुझे 100 रुपीज की उसने बताई थी और 90 की दी थी क्योंकि मैंने बहुत सारी ली थी ठीक है तो यह आईरें उसके है यह वायर पर और सा प्रेंग बास्केट के मिक्स जो होता है उसकी सबसी पहली जो खासियत होती हो यह कि वह लाइट वेट होना जाएंगा उनको उतारना जढ़ाना उनको मेंटेंड करना बहुत टाफ होगा ठीक है इसलिए हम उनको यह लेते हैं और इनकी हम डेली गुडाई तो कर नहीं सकते पाकी कमलों की तरह है तो इन लिए इसलिए इनका पोरस होना भी बहुत जाथा जरूरी है ताकि एडियेशन इन में बरावर रहे है तो इसके लिए जो मैंने लिया है समान यह कई तरह से बनता है जो मैं आपको बता रही हूँ इन सब को नापने के लिए आप कोई भी एक नाप के लिए ले जाए कोई छोटे का टूरी या डिस्पोजिबल ग्लास या जो भी आपको अंदाजा पढ़ता हो तो उससे क्या है नापने में आसानी रहेगी तो सब चीजें एक बरावर के लेनी है इसमें लिया है मैंने कोकोफीट परलाइट वर्मीकुलाइट और क्य सब भी बीमारियों से बचाती है तो यह इसमें मिलाके इसको एक बरावर मिला लेती हूं मैं और फिर हम उसमें भरेंगे सामान जादा है तोप्रियां और भी बननी है तो इसलिए मैंने इसको तब में मिला रही हैं तो मिलाने में आसानी रहती उड़ता उड़ता नहीं और कई लोगों को जैसे सांस की ठोड़ी सी प्राबलम होती है तो ये क्योंकि परला इठ है ये उड़ता है और नाक में जाके जमदार तो अच्छा रहे है वह नाक में मास पहन लें या कोई रुमाल या डुपट्टा अगेरा बांद लें तो उससे यह नाक में नहीं जाएगा ठीक है और यह अब यह तैयार हो गया हमारा बहरने के लिए सबसे पहले हम भरती हूं यह सिंगोनियम वाली इसमें मैंने यह डाल दिया है है और अब मैं इसमें प्लांट लगाती हूं यह चार-पांच प्लांट भी है उसके हां से यह यह हटाई देती हूं इसमें पर कहने सिंगोनियम जो है बहुत ही अच्छा है प्लांट इसको आप इंडोर भी रख सकते हैं आउट्डोर भी रख सकते हैं ठीक है और यह कि इसकी ज्यादा मिंटेनेंस नहीं यह अपने आप ही चलता रहता है तो एंगिंग बास्केट में आपको प्लांट्स ऐसे चाहिए होते ह कि जो ज्यादा है जिनकी मिंटेनेंस नहीं हो ना क्योंकि रोज रोज ऊपर चढ़ना आप फिर उनको उतार के उनको मिंटेन करना यह हो नहीं पाता है किसी से भी और अब इसे अच्छे से दबा देंगे हम ना कि कहीं कुई उसमें एर गैप ना रहने पाए और अब डाल देंगे इसमें हम पानी ठीक है आपने देखा ऊपर से थोड़ा सा गैप में ने छोड़ा हुआ है वह इसलिए कि हम पानी वानी डालें तो यह मत्तब उचट के बाहर ना है निकल के जो मटीरियल हमने डाला है क्योंकि सूपने के बाद तो फिर वही बुर ठीक है सब्सको को पीठे आपके पास वर्मेकुलाइट है तो पर लाइट नहीं है तो छोड़ दीजिए बाकी चीजें एक बराबर मिला लीजिए ठीक है ना तो भी आपका मटीरियल बिल्कुल सही बनेगा उसमें कुछ दिक्कत नहीं है ठीक है अब हम इसको पानी निकलन के लिए अच्छा रहता है कि आप उसमें पानी ना दें उससे क्या होता है कि सारा मिल्टी जो होती है केक की तरह जब जाती अब इसको हाथ में ऐसे लगा के उंची चीज पर किसे से भी थोड़ा साफ तक करेंगे तो वो निकल जाता है अब हम इसकी थोड़ी सी मिल्टी पास ले देखने थी बड़े गमलों में लगा हुगा है कभी एच्छोटे ही दे दो हम तो बड़ा खर लेंगे इसको गार्डनर के पास नहीं होते हैं पैसों की समस्य होती है क्योंकि जहां प्लांट्स देखे और फिर होता है यह वाला तो है यह नहीं लेना बड़ा जरू प्लांट्स निकल आएंगे इनको सबको हमको इसी में ही किसी थरह से एड़्जस्ट कर देना है कुमा के हम इसी में ही दबा देंगे इनको जिससे कि हमारे और टोकरी जो है अभी महीने बर में और चीगनी हो जाएगी कि यह थोड़ा सा आपको खुद यह फट माणने पढ़ेंगे इसके लिए क्योंकि अभी तो जैसे टोकरी भर जाएगी तो यह पिर और लटक लटक के बाहर गिरेंगे देखिए इसमें दिख रहा है ना कोई नया ब्लांट बन गया ऐसे निकलेंगे सारे अना इसको हम भरन है तो इसको हम दबा देते हैं इसी में तो यह इसी से बढ़ जाएंगे कि आप कि आप कि यह भी हमारी बरके तैयार हो गई है कि अगर आप कि अगर टाइम यही दखना चाहिए कि कहीं से भी ना एर गपना रहे क्योंकि एर क्याप अगर रह जाता है ना उससे क्या होता है कि एर उसमें लगती है जड़ों में रूट्स में लगती है ना तो प्लांट शूपने लगता कि यह होगे तो यार अब मैं आपको लटका के दिखाती हूँ यह इस मैंने एक ट्री और बना दी एक्स्ट्रा और यह वाला जो फर्ण है यह टाइगर फर्ण कहला थे बहुत बड़ी-बड़ी इसकी पत्तियां होती है लेकिन आपको दिखाती हूँ बहुत लबी-बड़ीज की पत्तियां होती है और यह जो है काफी पुराना पढ़न है और आप सोच के हासेंगे हम जब देरादून जा रहे थे थे तो यह मैंने सड़क पे से पहाड़ों के बीच-बीच में होगा होगा तो वहां से निक पुखाड के लाई थी मैं और के दिखाती हूं बिल्कुल जगावीद में वजन नहीं है बिल्कुल बहुत आसानी से उचाती है तो अब मैं आपको इसे तांग के दिखाती हूं तो फ्रेंट्स यह देखिए अच्छी दिख रही ना आप क्या है कि अभी इन अभी मैंने शेड डाला ही हुआ है अगर सब्सक्राइब कीजिए अगले वीडियो में इसी तरह की नई जानकारी लेकर फिर आती हूं तब तक के लिए बताएं